आज इस वीडियो का टॉपक वेट गेन है कि किस तरह से हम फूड का कॉंबिनेशन लेकर चल दें तो हमारा वेट गेन अच्छे तरीके से होगा किस तरह से हम फूड को कंबाइन करके अपने मील्स को कैलिजी डिच मना सकते हैं जो के हमारा फिर बहुत अच्छे तरीके से हल्थी वे में वेट गेन करवाएगा जिस तरह से वेट लोज करवाना लोगों के लिए एक बड़ी स्ट्रॉगल बनी हुए इसी तरह वेट गेन करवाने के अपना वेट गेन करवाने के लिए या वेट लॉस करवाने के लिए तो वेट गेन करवाने के लिए सब को पता है कि हमने कैलरी रिच टाइड लेनी होती है कैलरी सर्पलस में हमारी बोडी जानी चाहिए यानि कि हमारा जो कैलरी इंटेक है वह हमारे कैलरी एक्सपेंडिच सब्सक्राइब चाहिए बिल जाते हैं कि पाने मेल में अपनी में भी होती है क्योंके भी आइश होता है कि कुर्स चिज्ञ को प्रूड खाया नहीं जाता है जोसिती होता है तोवन कहाना उनका पैट भड़ जाता है और वह इंपना खाना खोड़ देते हैं इसके वज़ा से उनका कैलरी इंटेक कम रहता है और वो वेट गिन नहीं करवा पाते हैं तो इस चीज को अवोईट करने के लिए आपने मेक शूर करना है कि आप खाने से आदे घंटे पहले या एक घंटे पहले खाने के फोरन पहले पानी के इंटेक ना करें पानी ना पिए कोई भी लिक्विड चीज ना पी जाए ताके आपका स्टमक है वो पानी के वज़ा से फुल ना हो जाए उससे फिर आपकी एपटेट मजीद कम हो जाएगी जिस तरह वेट लोस करवाने के लिए कहा जाता है कि आप पानी का इस्तिमाल ज्यादा करें ताके आपको कम भूक लगे इसी तरह भूक बढ़ाने के लिए वेट गैन करवाने के लिए ये इंस्रक्शन दी जाती है कि आप खाने के फोरन पहले पानी ना पिए ताके आप ज नहीं खाया जारे हमें नहीं स्नाक्स नहीं खाया जारः तो तो आफ लिक्विड कुछ है कर सकते हुआ आप delicious meals का combination लेकर चल सकते हो तो अब हम बात करते हैं कि ऐसे कौनसे foods का combination हम लेकर चले अपने meals में तो हमारा बहुत अच्छे से calorie rich food calorie rich meal design हो जाएगा calorie dense foods वो होते हैं जिसकी एक serving में calories ज्यादा हो जैसे for example अगर एक serving ले milk की की तो उसमें 160 calories मुझूद होंगी full fat milk में और अगर आप one serving ले fruit की तो उसमें one serving में 60 calories मुझूद होंगी तो आपका calorie dense food कौनसा हुआ full fat milk इसी तरह से calorie dense foods को हमने अपने diet में शामिल करना है weight gain करवाने के लिए calorie dense foods की बात करूँ तो सबसे बहले में cheese की बात करते हूं कि cheese की एक serving one and a half pounds होती है जिसमें one sixty calories मुझूद होती है one and a half ounce आपके तीन जो लुड़ों के दाने होती है उसके equal होता है तो तो चीज को अपने नाश्टे में एड करें अपना omelette बनाते हुए उसमें one and a half ounce एड करें cheese या फिर त्री आउंस भी डालने तो उसकी दो serving आ जाएंगी तो one sixty plus one sixty सिर्फ आपको cheese से मिल गई है काफी ज्यादा अच्छी calories आपके breakfast में include हो गई है उसके साथ आपको omelette की calories में मिलेंगी oil जो आपने यूज की है इसको बनाने में उसकी calories भी जा रही है पिर bread जो आपने लेने है उसकी calories भी जा रही है तो एक बहुत अच्छा सापका calorie-rich breakfast भी बन जाएगा उसमें अपने veggies भी एड करनी होंगी इसको ज्यादा यमी बनाने के लिए तो अगर आप चीज को अपने breakfast में include करेंगे तो यह आपके breakfast को calorie-rich बना देंगा यानि कि आपको बहुत ज़्यादा खाना भी नहीं पड़ा एक्स्ट्रा और आपके जो meal है आपको breakfast उसके calories भी बढ़ गई है तो यह बहुत अच्छा आ आपके calcium का भी बहुत अच्छा सोर्स है और आपको healthy calories भी मिल जाएंगी इसके इलावा अगर हम चाय का इस्तमाल करें कोफी का इस्तमाल करें उसमें full fat milk एड़ करें तो वह भी हमें calories प्रोवाइड कर रहा होता है तो वह भी हमारे लिए calorie dense food बन जाएगा अगर हम उसको भी पूरे दिन में शामिल करें तो वह हमारी caffeine की नीट भी पूरी हो जाएगी और हमें calories भी मिल रही होंगी weight loss करवाने के लिए कहा जाता है कि आप कम दूद इस्तमाल करें तो weight gain करवाना है तो आप ज्यादा दूद इस्तमाल कर सकते हैं अपनी चाय और coffee में अगर आपको अब बाषवाई करवाई के टूराम से जियादा एजिली हम राइस आ प्संद होता है वह pregnancy कंग का लिए ऑ्सका प्रहा सकते हैं तो इसका le sehr गश्य कि आप खाम से जाiges इभाएंगे तो इसका y Size कलोई शु भी बढह बढ़ जाएगी आगर वह तेन सर्विं ले त honky यह एन आप चीज भी आप ड़ेगा, तो मजीद ड़ेंच मील आपका बन जाएगा और आपको एक्स्ट्रा बहुत खाना भी नहीं पड़ेगा तो जिन लोगों से जादा खाया नहीं जाता उनके लिए ये चीज बहुत effective रहेगी कि उनको जादा कुछ खाना भी नहीं पढ़ रहा है और उनका जो meal है वो calorie dense बनता जा रहा है इसके इलावा weight gain करवाने के लिए रोटी के साथ आप आलू का combination लेकर भी चल सकते हैं अब पूरी खाएंगे एक बड़ी जो हमारे यहां standard बनती है 12 inches की वो आपको 80 plus 80 calories provide कर रहे हैं तो उसके साथ आप मजीद सालन में आलू भी एड़ करतेंगे तो वो आपकी carbs की calories मजीद बढ़ जाएंगी एक time पर आप 2 से ज्यादा serving ले रहे होंगे तो वो आपका फिर या पिर अलग से आप boiled potatoes भी ले सकते हैं अपने snack में या अपने meal में इसके लावा अगर आपको cream भी बहुत पसंदे तो आप इसको अपनी coffee में डाल सकते हैं ताकि वो मजीद calories आपकी increase हो जाएं उसी cup में fruit juice भी आपका calorie intake बढ़ाने के लिए बहुत effective है जब आप fruit juice बनाने लगते हैं तो एक glass बनाने के लिए आपको 5-6 fruits की calories मिल जाती है उस एक glass में जो आपके लिए easy होता है पीना तो इस तरह से भी आपका calorie intake बढ़ा सकते हैं make shake बनाते हुए भी आप उसे calorie dense बना सकते हैं जैसे full fat milk लें उसके अदर बनाना एड़ करें डेट्स एड़ करें कोई और fruit अगर आपको पसंद तो आप वो एड़ कर लें honey एड़ कर सकते हैं उसमें आप nuts एड़ करें पीनट बटर अगर आपको पसंद तो आप वो भी उसक पसंद होता है तो आप full fat yogurt कर सकते हैं उसके अंदर आप fruit एड़ कर सकते हैं seeds आड़ कर सकते हैं उसको smoothie की form में भी आप ले सकते हैं जिस तरह से भी आपको consume करना पसंद होता है तो यह आपको खाने में भी easy रहेगा और आपका calorie dense meal भी तैयार हो जाएगा इसी तरह nuts का इस्त और आपका अच्छे तरीके से calorie intake बढ़ा देंगे healthy way में आपका calorie intake भड़ेगा जब भी आप खाना खाएं पेट भड़के खाएं अच्छे से खाएं अपना पूरा खाना complete करें उससे दर्मियान में ना छोड़ दें कोशिश करें कि आप अपना meal जो है उसको time पे लें timely भू होंगे तो आपका weight gain होने लग जाएगा अगर आप इस तरह से करेंगे कि दो दिन आपने ज्यादा खाल लिया बागी दिन आपने calorie intake बहुत कम रखें तो बिसली भी weight gain नहीं हो सकेगा तो consistency यहां पर आपको चाहिए होगी consistently आप अपना calorie intake बढ़ाएं अपनी body को calorie surplus में रखे ताके आपकी body weight gain करवा सके अच्छे तरीके से healthy तरीके से साथ में आप exercise जरूर करें muscle strengthening exercises करें weight lifting करें ताके आपका maximum weight है वो muscle mass की तरफ से हो muscle mass आपका gain हो aerobics करने की जुरत नहीं है weight gain करवाने के लिए क्योंकि वो आपका fat loss भी करवाता है muscle loss भी करवाता है तो उससे आपने avoid करने और अपने muscle strengthening और weight lifting की तरफ जाने तो इस तरह से calorie dense meals अपनी diet में शामिल करें foods का combination लेकर चलें ताके आपके body calories surplus में जाए अपनी body की calorie requirement काउंट करें कि आपकी body को weight maintain करने के लिए कितनी calories चाहिए जो कि आपका BMR होता है फिर उसमें आप 500 calories increase करें आपका weight gain होने लग जाएगा अब weight gain करवाना है तो calories आपने अपनी बढ़ानी है तो इसका क्या मत्रब के आपको junk food खाना pizza burger खाना allowed है आपको कोई instruction ने इस चीज की तो ऐसा नहीं है अगर एक healthy तरीके से weight gain करवाना चाते है तो आपने इन चीजों को avoid करना है आपने junk food को फिर भी avoid करना है उसकी रिजन ही है कि उसमें saturated fat का content ज्यादा होता है saturated fat आपकी body में चरबी तो बनाएगा ही बनाएगा लेकिन वह जाके आपके blood vessels उसमें भी जमा होने लग जाएगा जो कि फिर आपकी blood vessels को तंग करेगा और future में आपको blood pressure, diabetes या हार्ट का मसला होने के chances भर जाते हैं तो इसलिए आपने healthy तरीके से weight gain करना है ताके आपकी health effect ना हो आपका cholesterol level ज्यादा ना हो आपको heart disease के chances ना हो तो आपने healthy तरीके से weight gain करवाना है अपने 5 food groups को एक 7 combination में लेकर चलना है ताके आपका पूरे दिन का calorie intake ज्यादा हो whole greens, protein, fats, fruits, vegetables, dairy इन स आपको साथ लेकर चलना है ताके आपका calorie intake ज्यादा हो पूरे दिन में और आप अच्छे तरीके से healthy way में weight gain करें जिससे आपकी health भी affect ना हो in fact जब आप अपने healthy BMI पर आएं तो आपको किसी भी disease होने की chances कम हो जाए आपकी immunity भर जाए so I hope आपको इवीडियो बहुत अच्छी लेगी होगी इसे अपने friends and family के साथ जरूर share करें और मेरे चैनल को subscribe करें thank you so much